आपके चरणों में त्रिबार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। मेरी ओर से और समस्त दिवाकर परिवार की ओर से एक बार पुनः नमोस्तु। आज मैं आपके समक्ष जो बात रखना चाहता हूँ वो शंका से ऊपर जाकर जिज्ञासा के रूप में आपके समक्ष रखना चाहता हूँ, और वो ये है कि सनातन रूप से, शाश्वत रूप से हमारे यहाँ 24 तीर्थंकरों की परिकल्पना है। परिकल्पना क्या है? वास्तविकता है कि हमेशा 24 तीर्थंकर विद्यमान रहते हैं। मेरे मन में कभी-कभी ये जिज्ञासा होती है कि 24 की जो संख्या है ये कभी-कभी कैसे कि पूरी हो पाती होगी। उदाहरण के लिए आदिनाथ भगवान के समय में जो श्रावक हैं वो किन 24 तीर्थंकरों की वंदना करते होंगे या स्तुति करते होंगे? एक मिनट को ये मान लिया जाए कि पिछली 24 ही भूतकाल के जो 24 तीर्थंकर थे उनकी स्तुति होती है, उनकी वंदना होती है। तो भगवान अजितनाथ जी के समय पर जो श्रावक आते हैं वो कौन सा 24 तीर्थंकरों की वंदना करते होंगे? क्या 25 की करेंगे?
आपका आपका आशय मैं समझ गया, बहुत अच्छा सवाल है, पर इस सवाल के उत्तर में मैं आपके सवाल को संशोधित करना चाहूँगा। आपने ये जो कहा कि जैन धर्म में ऐसी धारणा है कि 24 तीर्थंकर हमेशा विद्यमान रहते हैं, ये धारणा ठीक नहीं है। जैन धर्म तीर्थंकरों के द्वारा प्रवर्तित होता है और प्रत्येक काल चक्र में क्रमशः 24 तीर्थंकर होते हैं जो हमारे मूल आराध्य हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं कि हम हमेशा 24 तीर्थंकरों का ही स्मरण करें। ऋषभदेव के काल में हम ऋषभदेव की पूजा अर्चा करते थे। हम ऋषभदेव से लेकर महावीर तक अलग-अलग तीर्थंकरों के काल में उनकी पूजा अर्चना की। भगवान महावीर के काल तक हमें 24 तीर्थंकर मिल गए तो हमने 24 की ही आराधना की। आपको एक रहस्य की बात बताता हूँ। हमारे यहाँ शताब्दियों से केवल 24 तीर्थंकरों को ही मूल आराध्य के रूप में पूजा गया, अर्चा गया। सुरेश जी यहाँ बैठे हैं, पुरातत्व के भी ये विशेषज्ञ हैं। हमें एक भी कोई पुरावशेष ऐसा नहीं मिलता जिसमें भूतकाल और भविष्यकाल के तीर्थंकरों की कोई प्राचीन प्रतिमाएं हों, कोई नहीं मिलता। ये 20वीं शताब्दी की उपज है। 20वीं शताब्दी में मुझे ध्यान है, आहार जी में त्रिकाल चौबीसी की स्थापना हुई तो समाज में एक बड़ी चर्चा का विषय बना, पर यह मान करके कि हम भूत भविष्य वर्तमान की तीर्थंकरों की पूजा करते चूँकि पूज्यपाद कृत भक्तियों में है, तो उस आधार पर 24 तीर्थंकरों की स्थापना की गई। मेरे ख्याल से त्रिकाल चौबीसी का सबसे पुराना स्वरूप वही है। उसी समय विद्यमान बीस तीर्थंकर हुई और हमारे समाज में एक वर्ग ऐसा उत्पन्न हुआ जो 24 तीर्थंकरों की जगह सीमंधर स्वामी को मूल नायक बनाना शुरू किया। वो उनकी अलग ब्रांडिंग थी, वो एक अलग अवधारणा थी। लेकिन हमारे मूल आराध्य तो 24 तीर्थंकर ही हैं। आज बहुत जगह त्रिकाल चौबीसी की स्थापनाएं होने लगी और ये मान करके अब त्रिकाल चौबीसी छोड़ो, तीस चौबीसी तक की स्थापना हो गई। लेकिन मैं इन्हें गलत तो नहीं कहता, लेकिन ये अर्वाचीन परंपरा है, ये बात स्पष्ट परिलक्षित होती है। मैंने जितना भर जैन परंपरा के इतिहास को और जैन पुरातत्व के बारे में अध्ययन किया है, जितनी जानकारी मुझे है उसके हिसाब से तो मुझे ऐसा कोई आधार नहीं दिखता कि प्राचीन काल में ऐसे त्रिकाल चौबीसी की कोई स्थापना होती हो। हाँ, हम ये ज़रूर बोलते हैं पुराणों के आधार पर कि भरत चक्रवर्ती ने वहाँ कैलाश पर्वत पर त्रिकाल चौबीसी की स्थापना की थी, लेकिन मुझे दिखता है आदि पुराण में त्रिकाल चौबीसी की कोई स्पष्ट बात जहाँ तक मुझे स्मरण है शायद नहीं है। अगर हो मुझे जानकारी देना, मैं अपनी धारणा सुधार लूँगा। तो ये सब चीज़ें हैं, इनको देख करके चलना चाहिए। इसलिए आपका जो प्रश्न है मैं समझता हूँ वहीं समाधान भी आ गया।